दोस्तों आपका फिल्मी मीडिया चैनल में स्वागत है। के लावा लावा लारदर्ता और हुमाकु राषिभी मुख्य भूक्षुमुक्त जा रहा है अक्षैकुमार की फिल्म बेल बाठम अबीबी सिनेमा घरों में तिके ही है ये एक स्पाय थ्रिलर, मूवी है, इस मूवी का नर्डेशन रंजीत तिवारी ने की है, बेल बाटम मूवी की बजट की बात करें तो इस मूवी की बजट लगभग 70 करोड रुपए बताया जा रहा है, प्रिन के कलेक्शन की बात करें तो बेल बाटम मूवी कुरोना महामारी में भी बॉक अगर बात करें इस मूवी के तीसरे वीक के कलेक्शन के बारे में तो पेल पाटम मूवी तीसरे वीक में बॉक्स ओफिस पर दो करोड़ अठासी लाग रुपे का कारोबार करने में सफल रही है। अगर बात करें इस मूवी के 25 दिन्यानी रिलीज के चौथे रविवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो पेल पाटम मूवी 25 दिन्यानी रविवार को बॉक्स ओफिस पर लगभगर 40 लाग रुपे का कलेक्शन करने में सफल रही है। अगर बात करें इस मूवी 26 दिन्यानी रिलीज के चौथे सुमवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो अभी तक जो प्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है। दोसके अनुसार ये मूवी 26 दिन्यानी सोमवार को बॉक्स ओफिस पर लगभग 15 लाग रुपे की कमाई करती हुई नजर आ रही है। पर बेल पार्टम मूवी के अब तक के कलेक्शन में आज यानी सोमवार के दिन का कलेक्शन आड कर दिया जाए तो बेल पार्टम मूवी का 26 दिनों का इंडियाने कलेक्शन 30,87 लाग रुपे हो जाता है। दोस्तों अगर आप बेल पार्टम मूवी देख चुके हो तो आप हमें कमेंट करके बताए कि आपको ये मूवी कैसी लगी। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही उमीद करती हुँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। खुद दो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और करमों के बॉक्स ओफिस रिपोर्ट जाने के लिए फिल्मी मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।